जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, आज है जन्माष्टमी, तो आप सबको जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाइयाँ हों। आज के दिन हम लोग श्री कृष्ण जी का बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं, उनका जन्मदिन धूमधाम से मनाते हैं। रात के 12 बजे उन्हें Dhania ki Panjiri का भोग लगाया जाता है। इस दिन व्रत भी रखा जाता है और Dhania ki Panjiri को फलाहारी डिश के तौर पर व्रत में खाया भी जाता है। ये पंजीरी जोड़ों के दर्द या गठिया के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो चलिए भगवान का नाम लेके हम लोग प्रसाद बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए कुछ ड्राई फ्रूट्स हमें चाहिए होंगे। एक कटोरी मखाना, दो टेबलस्पून बादाम, दो टेबलस्पून किशमिश, दो टेबलस्पून ही kaju कटे हुए और आधा कटोरी कद्दूकस किया हुआ khopra या नारियल और पौन कटोरी हमें धनिया के बीज चाहिए होंगे। तो भगवान का प्रसाद जब भी हम बनाएं तो पूरी आस्था और श्रद्धा से और पूरी सफाई से बनाना चाहिए। तो इसलिए हमने धनिया को पहले अच्छी तरह से छान के साफ़ करके हमने ड्राई रोस्ट कर लिया और अब इसे हम बारीक पीस लेंगे। उधर हमने पैन में एक कड़छी देसी घी, जो गाय का देसी घी है, वो चढ़ाया है गर्म होने के लिए। भगवान श्री कृष्ण को गायों से बहुत प्यार था, इसलिए हम कोशिश करेंगे कि हम गाय का घी ही यूज़ करें। तो इसमें हम सारे ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लेंगे, फ्राई करके हम निकाल लेंगे। ये जो Dhania ki Panjiri होती है, इसका भोग लगाने के पीछे धार्मिक के अलावा वैज्ञानिक कारण भी है, क्योंकि वर्षा ऋतु में वात का प्रकोप बढ़ जाता है, तो ये जो धनिया होता है ये विष का दमन करता है। तो इसलिए Dhania ki Panjiri हर तरह से सेहत के लिए फ़ायदेमंद होती है, आँखों की रोशनी बढ़ाती है, पाचन तंत्र को स्वस्थ रखती है और जिनको बहुत चक्कर आने की समस्या हो वो रोज़ाना अगर ये पंजीरी खाएं तो बहुत ही आराम मिलता है। हमने ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लिया और ये जो मखाने हमने फ्राई करके निकाले हैं इसे हम थोड़ा सा दरदरा सा कूट के रख लेंगे। चाहे आप इन्हें काट लें चाहे आप इन्हें कूट लें, एक ही बात है। तो चलिए फिर आगे का प्रोसेस करते हैं शुरू। चूँकि हम तीन रेसिपीज़ बनाएंगे तो एक तो हमने इसमें पंचामृत बनाना है, जिसके लिए हम ये थोड़ा-थोड़ा ड्राई फ्रूट अलग कर लेते हैं एक कटोरी में और वो हमने उसके लिए रखना है। तो इसको हमने थोड़ा सा अलग कर लिया। और इधर जो khopra है इसे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे दो एक मिनट के लिए, ताकि इसमें से खुशबू भी आने लग जाए और इसमें अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर है तो वो भी निकल जाए। श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर तीन चीज़ें ज़रूर बनाई जाती हैं प्रसाद में, जैसे कि Dhania ki Panjiri, पंचामृत और माखन मिश्री। कोकोनट हमारा ड्राई रोस्ट हो गया है, इसको हमने अलग निकाल के रख लेना है। और अब हम पैन में दो चम्मच घी, देसी घी चढ़ाएँगे, गरम कर लेंगे और उसमें ये जो हमने धनिया पीस के रखा है, इसे हमने दो से तीन मिनट के लिए सिर्फ भूनना है और ये दो तीन मिनट में ही बहुत अच्छी तरह से भुन जाता है और खुशबू आने लगती है इसकी बहुत अच्छी। और उसके बाद आपने इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देने हैं और मिक्स करके साथ के साथ ही आपने गैस को ऑफ़ कर देना है। नहीं तो क्या होता है कि अगर ज़्यादा भुन जाए तो ये कड़वा हो जाता है, इसलिए आप ज़्यादा देर धनिया को ना भुनिएगा। बस हम इसे अब दूसरी प्लेट में, थाली में ट्रांसफ़र कर देंगे और ठंडा होने के लिए चार पाँच मिनट के लिए रख लेंगे। और उसके बाद हमने क्या करना है कि मिश्री जो होती है, जो धागे वाली मिश्री होती है, उसे पीस कर रख लेना है। और कोशिश करें कि चीनी की जगह आप धागे वाली मिश्री इस्तेमाल करें। फ्रेंड्स, ये Dhania ki Panjiri जिस तरह से कृष्ण जी को बहुत प्रिय है और ये उतनी ही स्वास्थ्यवर्धक और खाने में लाजवाब है। तो आप लोग इस जन्माष्टमी पर इसे ज़रूर बनाइएगा या इसे आप वैसे भी बना के रख सकते हैं, स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती है। तो ये थोड़ी सी जो हमारी पंजीरी है थोड़ी ठंडी हो गई है, इसमें अब हम आ, मिश्री मिक्स कर देंगे। मैंने दो से तीन चम्मच मिश्री इसमें पीस के मिक्स करी थी, तो आप लोग भी इस तरह से मिक्स करके रख लीजिए और आपकी पंजीरी हो जाएगी तैयार। मैंने पंचामृत और माखन मिश्री की अलग वीडियो बनाई है, इस वीडियो के साथ उसे ऐड नहीं किया जा सकता था वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाती, इसलिए आप लोग उसके लिए दूसरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये बैक टू बैक आज मैं अपलोड करने वाली हूँ, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा वो भी। तो अब पंजीरी में थोड़ी सी मिश्री हम और ऐड करेंगे, करीब आधा चम्मच मिश्री मैंने और ऐड कर दी है इसमें। और बस इसे मिक्स कर लेंगे और एक स्टील के बाउल में निकाल लेंगे। आप जब भी प्रसाद बनाएँ तो कभी भी उसे कांच के बर्तन में या मेलामाइन के बर्तन में ना निकालें। कोशिश करें कि स्टील के, पीतल के या चांदी के बर्तन में ही उसे आप डालें। तो ये हो गया हमारा प्रसाद रेडी। अब इसमें एक कसर बाकी है, जो भी प्रसाद आप बनाएं तो आपको पता ही है कि उसमें तुलसी का पत्ता ज़रूर जाना चाहिए। तो इसके बाद हम इसमें डाल देंगे तुलसी का एक पत्ता, जिससे ये बिल्कुल पूरी तरह से प्रसाद बन जाएगा। तो अब हम ये कसर भी पूरी कर लेते हैं। तो तुलसी के पत्ते से हम इसे सजा लेते हैं और पूरा कर लेते हैं। तो ये बन गया हमारा Dhania ki Panjiri का बड़ा ही स्वाद प्रसाद। तो चलिए फिर, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो, या मेरी तो क्या, ये तो भगवान जी का प्रसाद है, अगर आपको मेरा बनाया हुआ भगवान जी का प्रसाद पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लीजिएगा और कमेंट करके अपनी फीडबैक दीजिएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बिल्कुल फ्री है, और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।